आप सभी दर्शकों का स्वागत है इस नई वीडियो पर, जहां पर हम सीखते भी हैं और पैसा भी कमाते हैं। आइए चलकर जानें Stride Pharma के बारे में। सितंबर 14 के इंट्राडे Levels क्या रहेंगे, क्या आप अभी भी लॉन्ग जा सकते हैं इसमें, कहां पर हमारे को स्टॉप लॉस लगाना है, पूरी डिटेल में चर्चा करेंगे और थोड़ा TechnicalAnalysis भी करेंगे। This video is for education purpose, please do your own research and investigation before start investing and trading. अब अगर आगे बात करें हम लोग तो सबसे पहले स्टार फार्मा का आप इसको स्टार के नाम से रजिस्टर्ड है ज़ीरोधा में, बट Stride Pharma के लिए अगर आप देखेंगे तो एक सिग्निफिकेंट कैंडल बनी है, ग्रीन कैंडल बनी है, जिसने अपना पिछला हाई को तोड़ा है, काफी अच्छे वॉल्यूम के साथ में तोड़ा है। तो ये एक अच्छा साइन होता है। देखिए यहां से देखना शुरू कीजिए आप, वॉल्यूम के साथ ये बढ़ी सबसे पहली, थोड़ा सा रिट्रेसमेंट, अच्छा साइन, फिर एक और बढ़ा, फिर रिट्रेसमेंट आया, फिर ये ऊपर गया, फिर रिट्रेसमेंट, और अब यहाँ पर इसने बहुत अच्छा काम किया है। तो हो सकता है कुछ रिट्रेसमेंट करे और फिर ऊपर जाने के लिए तैयार हो जाए। तो ये एक अच्छा साइन होता है स्टॉक का आगे आने वाले टाइम के लिए, अगर आप इसको अपने पोर्टफोलियो में रख रहे हैं या फिर आपको इंट्राडे के लिए ट्रेड करना है तो भी आप कर सकते हैं। तो अगर इसका 15 मिनट का चार्ट देखें कल का, तो फ्राइडे को काफी अच्छा दिन रहा, सुबह से ही एकदम तेजी का रुख बनाया स्टॉक ने और यहां से कंटिन्यूअसली ऊपर चलता रहा हर कदम पर, हर कदम पर। तो ये अच्छा साइन होता है। इस तरह से अगर आप देखेंगे स्टॉक को तो वो सिग्निफिकेंटली अप डायरेक्शन में मूव करता है। एक हमारा इंडिकेटर होता है जिसको हम कहते हैं सुपर ट्रेंड इंडिकेटर। तो काफी अच्छा इंडिकेटर है जो आप इंट्राडे में भी यूज कर सकते हो। देखिए हम क्या बोल रहे हैं। तो सुपर ट्रेंड ने सुबह दस बजे के आसपास बोला कि अब आप लॉन्ग जा सकते हैं, तो 614 पे लॉन्ग गया और कंसिस्टेंटली 680 तक लॉन्ग रहा वो। तो बहुत अच्छा सिग्नल ब्रेकआउट दिया था इसने, काफी अच्छा पैरामीटर है जिसके थ्रू आप इसको कर सकते हैं। अगर यही पैरामीटर आप डेली बेसिस पर भी देखें तो डेली बेसिस पर आपको समझना है क्योंकि दोनों के डायरेक्शन सेम होने चाहिए तभी आपको काम करना है। तो डेली बेसिस पर भी सिग्निफिकेंटली इसने अप डायरेक्शन बनाई है और इवन स्लोप भी शुरू कर दिया यहाँ पे। तो ये आगे के लिए लॉन्ग टर्म व्यू पॉजिटिव ही रहेगा इस स्टॉक में, आगे आपको काम करना है तो। अब अगर फ्राइडे की एक्टिविटी की बात करें तो फ्राइडे निफ्टी का जो मार्केट था वो बहुत लैकलस्टर था, 50 पॉइंट के अंदर रेंज में सब दिन एक्सपायर हुआ इन्होंने, और ना तो बुल्स को प्रॉफिट मिला ना बियर्स को प्रॉफिट मिला हुआ ऐसे दिन के ट्रेड के लिए। पर इंडिविजुअल स्टॉक में हमें अच्छा फायदा मिला था। हमने अपने टेलीग्राम चैनल बनाया हुआ है जिसपे हमने AXIS Bank के एडवाइस की थी फ्राइडे को, आप चाहें तो ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। अब अगर देखें इसका कुछ और पैरामीटर स्टडीज इसमें अगर लगा के देखें तो आपको पता लगेगा कि आप क्यों हम कह रहे हैं कि ये टेक्निकली अपवर्ड डायरेक्शन में है अभी भी और आपको इसको यूज करना चाहिए। तो एलिगेटर इंडिकेटर बहुत सिंपल इंडिकेटर होता है, मूविंग एवरेज के बेसिस पर आपको अलग-अलग मूविंग एवरेज नहीं बनाने होते हैं। देखिए यहाँ से जब से इसने ब्रेकआउट दिया है, ग्रीन ऊपर गया और यहाँ से इसने सिग्निफिकेंट बाय दिया 471 से और अभी 680 तक जा चुका है। क्योंकि ज्यादातर फार्मा स्टॉक्स अच्छे मूवमेंट कर रहे हैं तो इसका भी मूवमेंट अच्छा है, आगे आने वाले टाइम के लिए बहुत सही रहेगा। Please consult your own do your own research and investigation, and there could be a possibility of errors in this video or research done by our team where we have come to the levels. अब देखिए स्ट्राइड फार्मा का ओवरऑल पॉजिटिव टेक्निकल सेटअप है, जैसे हमने दो ऑलरेडी पैरामीटर दिखा दिए, एक पैरामीटर के और दिखाते हैं थ्रू आपको, ताकि आपको क्लियर हो जाए कि हम क्यों इसको स्ट्रेस कर रहे हैं स्टिल लॉन्ग जाने के लिए। आप इसको शॉर्ट मत कीजिएगा, हो सकता है आपका लॉस हो जाए इस शॉर्ट में। तो एक अच्छा इंडिकेटर होता है आरएसआई का, जिससे पता लग जाता है कि क्या ओवरबोर्ड जोन में तो नहीं आ गया है। तो देखिए आरएसआई ने जब यहाँ पे सिग्निफिकेंटली रिट्रेस कर रहा था नीचे को यहाँ पे कई दिनों तक, तो आरएसआई थोड़ा कूल ऑफ हो जाता है उस टाइम पे। देखिए यहाँ तक गया आरएसआई करीब करीब 60 के आसपास गया, फिर यहाँ से फिर ऊपर जानी शुरू हो गई है और ये 80 85 तक आराम से जा सकता है क्योंकि न्यूज ड्रिवन स्टॉक है, तो इस वजह से 85 तक इसका रीजनेबल टारगेट रहता है जाने के लिए। तो आप अभी भी इसको अपने पास में रख सकते हैं। अब करना क्या होगा मंडे के लिए, यू कैन गो लॉन्ग 665 पे एंट्री कर सकते हैं, 631 का आपका इसका स्टॉप लॉस रखना पड़ेगा, ठीक है। तो अब इसके टारगेट की बात करें, टारगेट से पहले दोस्तों हमने एक एजुकेशन वीडियो की प्लेलिस्ट बनाई हुई है हमारे चैनल पर, जो आप देख सकते हैं। और एक वीडियो की जरूर रिक्वेस्ट करेंगे, seven mistakes to avoid market, specially अगर आप इंट्राडे ट्रेड करते हैं तो उसमें कई मिस्टेक्स होती हैं जो इंट्राडे ट्रेडर्स करते हैं। आप अपना एक्सपीरियंस करके एक बताइएगा कमेंट में कि आपको अच्छा लगा कि नहीं लगा। हम लोग इंट्राडे की निफ्टी और बैंक निफ्टी की ट्रेड भी करते हैं, अगर आपको चाहिए सर्विस तो आप मेल ड्रॉप कर सकते हैं। और अब इसका टारगेट की बात करें तो इसका टारगेट रहेगा 725 का। अब बताते हैं क्यों कह रहे हैं 725 का टारगेट आपके लिए अचीवेबल होगा। तो देखिए अब यहां से इसने जो ये ब्रेकआउट दिया है आगे आने वाले समय के लिए दो पॉसिबिलिटी हो सकती है मंडे को कि थोड़ा सा नीचे रिट्रेस करे जो हमने लेवल पर बाय करने के लिए बताया है, और जब ये ऊपर जाएगा तो इसका 38 परसेंटाइल का जो लेवल बन रहा है वो करीब करीब 730 के आसपास बन रहा है। तो उससे थोड़ा सा नीचे आपको लेवल दिया है ताकि आपका प्रॉफिट बुक हो जाए और आपके घर में पैसा आए। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो एक बार लाइक बटन जरूर दबाइएगा और अपना समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन मंगलमय हो। जय हिंद, जय भारत।